जय हिंद साथियों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ MP TET ग्रेड टू विषय शिक्षक की भर्ती जो होने जा रही है उसके उसके संस्कृत के विस्तृत सिलेबस को लेकर आज हम चर्चा करेंगे। MP TET 2023 में जो परीक्षा आयोजित की जानी है पात्रता परीक्षा विषय शिक्षक के लिए, तो आज हम जिस सब्जेक्ट के सिलेबस की चर्चा करने वाले हैं वो है हमारा संस्कृत। संस्कृत के बारे में हम विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे, दोनों भागों का सिलेबस आपके सामने रखेंगे कि किस प्रकार का क्वेश्चन, किस प्रकार का सिलेबस रहने वाला है आपका। तो सबसे पहले जान लीजिए हमारा परीक्षा की योजना क्या रख रहने वाली है, आप देख लीजिए। तो हमारा जो पात्रता परीक्षा आयोजित की जा रही है 150 अंकों की होगी। ये परीक्षा की अवधि हमारी ढाई घंटे की होगी। ऑब्जेक्ट टाइप के आपके प्रश्न पूछे जाएंगे और प्रत्येक क्वेश्चन आपका एक अंक का रहेगा। ध्यान रहने वाली बात है, आपका जो रहेगा वो इसमें मेन पॉइंट जो है वह ऋणात्मक मूल्यांकन है आपका, नेगेटिव मार्किंग रहने वाली इस बार, यानी चार प्रश्नों के गलत आंसर देने पर आपका एक अंक काट लिया जाएगा। एक बटे चार की स्थिति यहाँ पर रखी गई है। चार क्वेश्चन के आप रॉन्ग आंसर दे देते हो तो आपका एक अंक काट लिया जाएगा। हमारे इस प्रश्न पत्र के दो भाग होंगे, भाग आ और भाग बा। भाग आ है वो सभी के लिए अनिवार्य होगा, जितने भी प्रतिभागी जितने भी सब्जेक्टों से तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ए भाग अनिवार्य रहने वाला है। भाग आ सभी के लिए अनिवार्य रखा गया है। तो जो पहला भाग है हमारा भाग आ है, उसके भी चार खंड होंगे। तो उसका विषय वस्तु क्या रहने वाली है भाग आ की, उसके बारे में विस्तृत रूप से हम चर्चा कर लेते हैं। पहला हमारा सामान्य हिंदी है, ये आठ नंबर की आएगी आपके लिए। सामान्य अंग्रेजी आपकी पाँच अंकों की रहेगी। सामान्य ज्ञान समसामयिक घटनाक्रम तार्किक अंकयुक्त आपका सात नंबर का रहेगा। और आपका जो पेडागाजी है आपका शिक्षा शास्त्र वो आपका दस नंबर का रहने रहेगा। इस भाग में से आपका तीस अंक का कुल मार्किंग रहने वाला है। थोड़ी सी अगर मेहनत कर लेते हो तो आप अच्छा स्कोर इसमें से कर सकते हो। फ्रेंड्स, अब बात कर लेते हैं हम भाग बाकी जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है, जिससे हम तैयारी कर रहे हैं हमारे पात्रता परीक्षा के लिए, वो 120 अंकों का होगा। 120 अंकों के बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाएंगे। तो आज हम इस जिस सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं उस सिलेबस की, वो है हमारा संस्कृत भाषा। संस्कृत भाषा की बात बात करेंगे हम। 120 अंकों का आपका पेपर रहेगा भाग बा, यानी 150 अंकों का पेपर रहना है, लेकिन 120 अंक का आपका भाग मेन मेन जो सब्जेक्ट जिससे हम तैयारी कर रहे हैं, जिससे हम पात्रता परीक्षा दे रहे हैं, वो आपका एक बीस एक सौ बीस अंकों का रहेगा। तो इसमें आ, आपको अच्छे से मेहनत इसी में से करना है, क्योंकि अधिक से अधिक अंक हमको इसी भाग से अर्जित करना है।
तो देख लीजिए, भाग आ का हमारा जो मेन सब्जेक्ट रहने वाला है उसका 20 अंकों का जो भाग रहेगा उसका विस्तृत सिलेबस क्या रहने वाला है, इसके बारे में हम आपसे चर्चा करने वाले हैं। तो देखिए, भाषाई समझ से भाषाई समझ पर आधारित आपके पहले क्वेश्चन होंगे। भाषाई समझ अवबोध में आपका क्या आएगा, व्याकरण में आपका क्या क्या रहेगा। पहले शब्द रूप आएंगे, इसमें आपका राम का, कवि का, भानु, लता, पित्त, नदी, वधु, मातृ, फल, बारी और आत्मन। इससे संबंधित आपके सर्व है, तद है, एतद है, यत, इदम और अस्मत, युदमा, और इससे संबंधित आपके शब्द रूप रहने वाले हैं। नेक्स्ट हमारा धातु रूप आपके आएंगे लट, लरा और लोट और लड़े और एवं विधि लिंड, पांच लकार आपसे पूछे जाएंगे। इसमें पर परस्मयी पद और आत्मनेपद पूछे जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा आएगा, नेक्स्ट टॉपिक है हमारा संधि। संधि में से आपको संधि के बारे में और उसके भेद यानी उसके प्रकार, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि और उसके भेद आपसे पूछे जाएंगे। और उसके बाद है संधि विच्छेद से संबंध आपके क्वेश्चन रहेंगे। संधि युग्म पद बनाना, संधि किस प्रकार बनाई जाती है, इससे भी आपके संबंधित क्वेश्चन आपके रहेंगे। नेक्स्ट है हमारा समास। समास में से आपका क्या पूछे जाना है, समास की परिभाषा आएगी, समास के कितने भेद होते हैं, समाज का विग्रह पूछा जाएगा और सामा, समा, सामासिक पद, इससे संबंधित आपके क्वेश्चन रहेंगे। फ्रेंड्स, अब हमारे अब हमारा अगला टॉपिक है जिससे आपको क्वेश्चन पूछा जाना है, वो हमारा है प्रत्यय। प्रत्यय में से आपको क्या पूछा जाना है, कौन कौन से प्रत्यय, कृत प्रत्यय आएगा, कित्वा, लयप, तुमुन, कित, कितवत और सत, सानच और तबियत, अनियर, ऐसे संबंध आपके प्रत्यय पूछे जाएंगे। तदित प्रत्यय में आएगा आपका अण, डक, मतब, इत, तल, ढकास्त्री प्रत्यय, टापू और डीप, ऐसे संबंध आपके क्वेश्चन रहेंगे। नेक्स्ट है हमारा अव्यय। अव्यय क्या पूछे जाएंगे आपको, पुनः, अपि, पूरा, अधुना है सब, अदय, अधुना, कुत्र, यत्र, तत्र, सर्वत्र, यदा, कदा, सर्वदा, उबरी, उपरी, यथा और अपि, इससे संबंध आपके अव्यय पूछे जाएंगे। संस्कृत में आपका निबंध लेखन से संबंधित क्वेश्चन रहेंगे और अनौपचारिक पत्र और प्रार्थना पत्र लेखन कैसे होता है, इससे भी संबंध आपके क्वेश्चन इस पेपर में रखे जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा वेद है, वेदांग है, पुराण है, उपनिषद, इसका सामान्य परिचय, सामान्य ज्ञान के बारे में इससे आपसे पूछा जाएगा। नेक्स्ट है हमारा रामायण और महाभारत का सामान्य परिचय, इससे संबंधित के आपके क्वेश्चन पेपर में आपको मिलेंगे। नेक्स्ट है हमारा संस्कृत के प्रतिनिधि काव्यों का परिचय, इसमें भाषा जाएगा, कालिदास, शूद्रक, भवभूति कृतियों का काव्यात्मक ज्ञान, माने इन चारों हमारे जो महाकवि हैं इनके जो कवि हैं हमारे, इनसे संबंधित आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा। नेक्स्ट है हमारा कारक विभक्तियों का सामान्य परिचय। नेक्स्ट है हमारा हिंदी वाक्यों का संस्कृत में अनुवाद करना। अगला है संस्कृत अपठित गद्यांश, अपठित पदम का हिंदी अनुवाद, पाठ्यांश पर आधारित विविध प्रकार के प्रश्न, एक वाक्य में उत्तर, पूर्ण वाक्य में उत्तर, विशेषण विशेषण विशेष अवनति, पर्याय और विलोम शब्द, पर्यायवाची और विलोम शब्द से संबंधित आपके क्वेश्चन रहेंगे। आगे क्या रहने वाला है फ्रेंड्स, तो देख लीजिए, भाषाई विकास हेतु निर्धारित शिक्षा शास्त्र, इससे संबंधित आपके क्वेश्चन रहने वाले हैं। इसमें आ जाएगा आपका आशा सीखना, यानी भाषा सीखना और ग्रहणशीलता, भाषा सीखना और ग्रहणशीलता और भाषा शिक्षण के सिद्धांत हैं। भाषा शिक्षण में सुनने बोलने की भूमिका, भाषा के कार्य, बच्चे भाषा का प्रयोग कैसे करते हैं, इस संबंध आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद है मौखिक और लिखित अभिव्यक्ति अंतर्गत भाषा सीखने में व्याकरण की भूमिका। नेक्स्ट है हमारा भाषा शिक्षण में विभिन्न स्तरों के बच्चों की चुनौतियां क्या होती हैं, उनकी कठिनाइयां, त्रुटियां और क्रमबद्धता, इससे संबंधित आपके क्वेश्चन रहेंगे। नेक्स्ट है हमारा भाषा के चारों कौशल, यानी जो भाषा के हमारे चार कौशल है, सुनना, बोलना, पढ़ना, लिखना, इनका मूल्यांकन कैसे करेंगे और इससे संबंधित आपके पूरे क्वेश्चन रहने वाले हैं। नेक्स्ट हमारा है कक्षा में शिक्षण अधिगम सामग्री, पाठ्य पुस्तक, दूरसंचार, दृश्य श्रव्य सामग्री और बहुकक्षा स्रोत स्रोत। मैं नेक्स्ट है हमारा मूल्यांकन, निदानात्मक परीक्षण और उपचारात्मक परीक्षण, इससे संबंधित आपके क्वेश्चन रहने वाला है। संस्कृत का विस्तृत सिलेबस आपके सामने मैंने रखा, तो मेरा ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं। वीडियो पसंद आए हो तो लाइक करें, चैनल को हमारे को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर प्रेस करें। धन्यवाद।